नॉर्थ जिले के मौरिस नगर के स्पेशल स्टाफ ने बाप बेटे भगोड़े को किया है गिरफ्तार, जिन पर पचास हजार रुपए का इनाम था। आइए देखते हैं विशेष रिपोर्ट।
नॉर्थ जिले के मौरिस नगर स्पेशल स्टाफ ने कोर्ट से भगोड़े व इनामी बाप बेटे को किया गिरफ्तार। पुलिस ने पचास हजार रुपये के इनामी धीरज त्यागी को किया है गिरफ्तार। साथ में इनके पिता को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। दोनों थे न्यायालय से भगोड़े घोषित। लैंड चीटिंग के मामले में इन पर कई मामले दर्ज थे। आगरा में नाम बदलकर रह रहे थे। उत्तरी जिला पुलिस ने आज शनिवार को दोपहर बाद जानकारी देते हुए बताया कि सीनियर अधिकारियों के निर्देश पर भगोड़े अपराधियों को पकड़ने के लिए मुहिम चलाई गई थी। इसी मुहिम के तहत 27 मई को सूचना मिली थी कि न्यायालय से एक घोषित भगोड़ा धीरज त्यागी यूपी आगरा में कहीं छिप कर रह रहा है। तुरंत दिल्ली पुलिस की एक टीम बनाई गई और टीम ने आगरा में जाकर अपनी सूचनाएं इकट्ठी की और वहां की लोकल इंटेलिजेंस की भी मदद ली गई। पुलिस को साफ हो गया है कि यह आरोपी धीरज त्यागी और उसका पिता शिवकुमार त्यागी रहते हैं। पुलिस ने काफ़ी मेहनत के बाद इस मामले में धीरज त्यागी, जिसकी उम्र लगभग इकतालीस साल है, और शिवकुमार त्यागी, जिसकी उम्र तिरसठ साल के करीब है, दोनों को शमशाबाद रोड आगरा से पकड़ा गया है। जांच में पता चला कि धीरज त्यागी और शिवकुमार त्यागी न्यायालय से घोषित अपराधी हैं। इनके ऊपर चीटिंग के मामले Burari और Swarup nagar थाने में दर्ज हैं। जमीन के मामले में लोगों ने चीटिंग का काम करते थे। ये धीरज त्यागी मात्र आठवीं क्लास पास है और उनके पिता शिव कुमार त्यागी मात्र पाँचवीं क्लास पास हैं। ये मूल रूप से गढ़मुक्तेश्वर उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं और Burari में अपने रिलेटिव के यहाँ रहकर इन्होंने ज़मीन खरीदने और बेचने का काम शुरू किया था। जब इनके ऊपर ज़मीन की चैटिंग के कई मामले दर्ज हो गए तो इन्होंने दिल्ली को छोड़ दिया और धीरज ने अपना नाम आगरा में जाकर देवेंद्र रख लिया और देवेंद्र नाम से नकली आईडी आइडेंटिटी कार्ड भी बनवा लिए। फिलहाल पुलिस ने इन दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है।